नमस्कार आप देख रहे देश का नमबर वन न्यूस चानल न्यूस एटीन इंडिया और मैं हूँ आपके साथ अनुपमाज़ा नमस्कार में रीमा प्रसाद इस वक्त बड़ी खबरों का सिलसला हम आगे बढ़ाएंगे बिलकुल नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंकेता दोवे लेकिन बुलचन की शुरुबात करेंगे सबसे पहले बात कर लेंगे रश्या यूक्रेण बॉर्ड जोन से आ रहे इस वक्त की बड़ी खबर की जहाँ बिटिश मीडिया ने एक बड़ा दावा भी किया है और बिटियन की तरफ से दरसल यह जो दावा किया गया है मीडिया रिपोर्ट के मुताविक यूक्रेण पर फिर से बड़ा खत्रा मंड़ा रहा है दावा ये भी है कि रूस ने बेरा रूस में तैनात अपनी सेना को कैसे तैनात किया है और सौस से जादा मिसाल को वापस पुना लिया है इनमें रूस की S-300 और S-400 मिसाले भी शामिल है क्या पुतिन ने की हमले की तैयारी यूक्रेन पर फिर परसे की आफ़र क्या यूक्रेन में होगी सबसे बड़ी तबाही जिस रूस ने यूक्रेन पर हमले की शिरुवात करते हुए महा युद्ध का आगास किया था जिस रूस ने यूक्रेन की कई शेहरों पर जम कर कहर बरपाया था जिस रूस ने यूक्रेन की कई अलाकों को अपने कबजे में ले लिया था वो रूस बिना शक्र यूक्रेन की खेर्सोन अलाके को छोड़ कर आसानी से चला गया जिसने यूक्रेन के साथ साथ पूरी दुनिया को सक्ते में डाल दिया था खेरसों से रूसी सेनिकों की वापसी के बाद से ही आशंका जताई जा रही थी कि पुतिन को एक बड़ा कदम उठा सकते हैं यूक्रेन को फिर से थर रा सकते हैं और जब दावा ब्रिटेन की मीडिया की तरफ से किया गया वो दहशत में डाल दीने वाला है क्योंकि पुतिन का एक आदेश सामने आया है फिर आस्मान से बरसे की मिसाई यूक्रेन के कई शहर हो जाएंगे तबाह ब्रिटेन के एक बार मेल ऑनलाइन ने दावा किया कि पुतिन ने अपने सेनिकों को रूसी मिसाईलों की तैनाती का आदेश दिया है ये वो मिसाईल है जो अब तक रूस से सटे बेलारूस में रखी हुई थी बेलारूस से रूसी मिसाईलों की वापसी का आदेश करीब सो मिसाईल वापस मगाई गए S-300 और S-400 मिसाईल है बेलारूस से मगाई अभी तक रूस के सैनेक बेलारूस में रहागा ट्रेनिंग कर रहे थे और यूकरेन पर हमले की तैयारी की जा रही थी ये वही बेलारूस है जहां से रूस ने हमला बूला तो यूकरेन के कई लाके रूसी सैनेकों की कबजे में आते चले गए और तावा किया जाता है कि अब भी बेलारूस में रूस तबाही का सावान जमा कर रखा है जिससे मौका मिलते ही यूक्रेन को निशाना बनाया जाता रहे वे बेलारूस से सौ मिसायलों की वापसी के आदेश को रक्षा विशलेशा बड़े खत्रे के तौर पर देख रहे है प्रिटिश मीजिया के मताब है S-300 और S-400 की आवाजा ही तेज हो गई है जो रूस की तरफ से यूक्रेन पर किये गए हमलों के बाद पलटवार से बचने की तयारी को दिखाता है इसके साथ ये एक बड़े खत्रे का भी संकेत दिया है कि आने वाले तिनों में डर्टी बम का इस्तमाल भी किया जा सकता है अगर इस दावे में सच्चा ही है तो ये यूक्रेन के लिए किसी बड़े खत्रे से कम नहीं है कि रूस ने अभीतर अपने आम नागरिकों को सेना में शामिल करने के प्लाइन को नहीं रोका है इसके साथ ही लगतार उनको ट्रेनिंग दी जा रही है वे बेलारूस में भी रूस के सेने टेरा डाल कर बैठे हुए है तावा तो ये भी किया गया है कि पुतिन का आदेश है कि किसी भी वक्त एक्शन के लिए तयार है इस बीच ब्रिटेन की मीडिया दा मिरर ने तावा किया कि 9 से 13 नवेंबर के बीच रूस के सेने विमान ने बेलारूस से पस्चिम और तक्षण रूस के लिए कई उडान भरी हर बार की उडान के तोरा विमान मिसायलों से भरे हुए थे इन दावों के बाद रक्षा शेत्र के जनकारों ने यूक्रेन को पहले से ज़्यादा लट रहने की हिदायत दी है क्योंकि पोतेन की ये तैयारी किसी बड़ी तबाही की तरफ इशारा कर रही है और अगर ऐसा हुआ तो यूक्रेन को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी क्या है